तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Doraemon The Movie : A Grandmother's Recollections इस मूवी के बारे में। तो दोस्तों ये Doraemon की एक और शॉर्ट मूवी है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा क्योंकि ये movie Doraemon The Movie : Stand by Me 2 से रिलेटेड मूवी है। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और जो लोग हमारे इस नए नए चैनल पे आए हो वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो करते हैं हमारे आज के नए और इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू। तो दोस्तों मैं पहले ही बता दूं कि Doraemon की बहुत ही पुरानी मूवी है जो कि नाइन्टीज़ में रिलीज़ हुई थी जापान में। तो दोस्तों इस मूवी का ओरिजिनल लैंग्वेज जापानीज़ है, तो आपको ये मूवी इंग्लिश सबटाइटल्स के साथ देखने को मिल जाएंगी। तो दोस्तों इस मूवी के असली राइटर है फुजी फुजिको। दोस्तों आप लोग सोच ही सकते हैं कि इस मूवी की स्टोरी बहुत ही कमाल की होने वाली है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि ये movie Doraemon The Movie : Stand by Me 2 से मिलती जुलती है। हाँ दोस्तों, ये movie Stand By Me 2 से मिलती जुलती है। क्यों मिलती है मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा, तो आप लोग सुनिए। इस मूवी की स्टोरी में यह है कि एक दिन अचानक से नोबिता को अपनी दादी की याद आ जाती है और वो Doraemon के साथ पास्ट में चला जाता है अपनी दादी के मिलने के लिए। तो दोस्तों Stand By Me 2 में बिल्कुल ऐसा ही होता है कि नोबिता को अपनी दादी की याद आ जाती है और Doraemon के साथ पास्ट में चला जाता है अपनी दादी से मिलने के लिए। तो दोस्तों इसके बाद इस मूवी में होता ही है कि उसकी दादी उस दिन उसे देख लेती है और नोबिता अपनी दादी को सब कुछ खुल के बता देता है कि वो नोबिता है और उसकी दादी बहुत सिंपली उसे मान लेती है। तो दोस्तों Stand By Me 2 में भी ऐसा ही कुछ हुआ था कि उसकी दादी को उसने बताया, उसकी दादी ने उसे मान लिया नोबिता नाम से। तो दोस्तों इस मूवी में इसके बाद होता यह है कि उसकी दादी को कुछ विशेष होती है जो कि नोबिता पूरा करता है। उन विशेष में है कि नोबिता को हाई स्कूल में पढ़ते हुए देखना चाहती है, नोबिता को एग्ज़ाम में टॉप करते हुए देखना चाहती है, नोबिता बड़ा होकर क्या बनेगा ये देखना चाहती है और ये देखना चाहती है कि नोबिता की वाइफ कौन है। तो दोस्तों इन विशेष में एक है नोबिता की वाइफ कौन है, ये देखने के लिए नोबिता की दादी ने Stand By Me 2 में भी नोबिता से रिक्वेस्ट की थी। तो दोस्तों ये मूवी कुछ ना कुछ तरीके से लिंक्ड है Stand By Me 2 से, या फिर ये भी हो सकता है कि इस मूवी के इंस्पायर्ड होकर Doraemon The Movie : Stand by Me 2 बनी होगी। तो दोस्तों इसलिए इस मूवी को आप लोग ज़रूर देखिए अगर आप लोग Stand By Me 2 मूवी के स्टोरी लाइनअप जानना चाहते। तो दोस्तों इस मूवी के download link के बारे में बात करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं इसी तरह से कुछ शॉर्ट मूवीज़ के लिंक आपको कुछ वीडियोस में दे रहा हूँ, एक सीरीज़ बना रहा हूँ। आप लोग ज़रूर जाइए उस सीरीज़ को एक बार विजिट कर लीजिए, उसका लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार ज़रूर विजिट कर लीजिएगा। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो देखना और नहीं आए तो एक बार ज़रूर विजिट कर लीजिएगा।
तो दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं इस मूवी के डाउनलोड लिंक के बारे में। तो दोस्तों सिंपली आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चला जाना है, वहाँ आपका आपको इस मूवी का लिंक मिल जाएगा। इन लिंक से आप एक वेबसाइट में चले जाएंगे, वहाँ पर सिंपली आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, ऑनलाइन वॉच या फिर डाउनलोड का। तो दोस्तों वहाँ पर आप सिंपली किसी एक में क्लिक कर लीजिएगा डाउनलोड लिंक, या फिर आप लोग ऑनलाइन वॉच पे क्लिक कर लीजिएगा और आप लोग के सामने ये मूवी प्ले हो जाएगी अपने स्मार्टफोन में। तो दोस्तों इस मूवी को ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों आज का ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों अगर आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, और जो लोग हमारे चैनल पर नए आए हो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको ऐसे कंटेंट मिलते ही रहेंगे। तो दोस्तों फिलहाल के लिए बस इतना ही, तो मिलते हैं अगले एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care and till with us.